जेहन दोस्तों अन्दे मात्रा इन दिनों भारत में मंदिर मस्जित को लेकर काफि सारे मुद्दे चल रहा है ऐसे में ग्यानवापी मस्जित का जो मामला निकल कर सामने आया है वो सबसे बड़ा मुद्दा हो गया है कई सारी आचिकाएं लंबे थे हैं और अब इस बात के पर विचार किया जा रहा है कि सबसे पहले किसी आचिकाएं से शुरुआत की जानी चाहिए क्योंकि हिंदू पक्ष वहाँ पर पूजा करने का अधिकार मांग रहा है वही मुस्लिप मक्ष इसका विरोध कर रहा है वहाँ पर शिवलिफ मिल जाने के बाद मेद वगाश बड़ गया यूँ कहें और भी जादा उलज गया जिसम्रे कि कई लोग अब कुछ और तरक दे रहा हैं और कई लोग कुछ और तरक दे रहा है इन तरकों के बीच में कई लोग हैं जो कि अपनी राजनिती के रोटियां सेकने में भी बाज नहीं आ रहा है ऐसे हम आज बात करने वाले हैं सद्धिनोवेसी के बारे में जो कि अक्सर इस परकार की राजनिती में आपको कूदे हुए जरूर मिलेंगे यहां पर उन्होंने कहा है कि भाई अगर मुगल भारती नहीं हैं तो उनकी बीवियां कहां से थी ग्यानवापी मज़्य दिवाद के बाद देशे मुगलकाल और मुसल्मानों के इतिहास को लेकर बहस चुड़ गई हर किसी को अपने अपने दावें सिर्फ ग्यानवापी नहीं ताज महल रकुत मिनार को भी लेकर मामला उटने लगा है इनके भी सर्वे की मांग हो रही है और इसी बीच एई एम आएम ने तास्दिन ओवेसी ने मुसल्मानों को लेकर बड़ा दावा किया है ओवेसी ने अपनी फेस्वेक पोस्ट में इतिहास और मुगलकाल को लेकर बड़ा दावा किया है उन्होंने लिखाए कि भारत के मुसल्मानों का मुगल से कोई रिष्टा ही नहीं है लेकिन ये बताओ कि मुगल बादशाओं की बीवी आखिर कौन थी उनके इस पोस्ट के बाद नया विवात खड़ा हो गया है इससे पहले ओवेसी ने असम के मुख्यमंत्री सर्मा के मदर्से को ले कर दिये गए बयान पर विया वत्तिशता ही थी ओवेसी ने बिट्टर हैंडल पर विस्वा के बयान पर पलड़वार करते हुए कहा है कि असम में 18 लोग मारे गए हैं और 7 लाग बार से प्रवाइत हुए हैं लेकिन मुख्यमंत्री अबद्र पड़ियों में व्यस्त हैं उन्हें आगे कहा कि जब संगी बिटिश एजेंट की रूप में काम कर रहे थे तब मदर से इंडिपेंडन्स के अंदोलन में सबसे आगे थे इसलाम के अलावा कई मदर से विज्ञान, गणेत और सामाचे के ध्यान भी पढ़ाते हैं आरेसेस पर हमला करते हुए ओवेसी ने कहा कि शाखाओं से अलग मदर से सवाभिमान और सानुभूती सिखाते हैं लेकिन ये बात अनपर संगी नहीं समझेंगे उन्होंने सवाल किया कि हिंदू समा सुधारक राजा राम मुहन रॉय मदर से में आखिर क्यों पढ़ते थे मुसलिम वंश पर ध्यान देना आपकी हीन भावना को दर्शाता है मुसल्मानों ने भारत को समरद बनाया हैं और आगे भी वैसा करता रहेंगे दरसल इस पूरे विवाद के बीच में कई सारे ऐसे नेता हैं जो कि अपनी अपनी बात को सही ठहराने के लिए कई तरीके के तर्क इस्तमाल कर रहे हैं जो तर्क बिल्कुल भी तर्क देने के लायक भी नहीं है पब्लिक को ये समझना चाहिए कि इस तरह की बातें ये लोग कर रहे हैं इस तरह की बातें कभी भी किसी को भी मतलब आप convince नहीं करा सकते इन बातों के शुरू किसी को भी इन बातों को करके आप सिर्फ ध्यान भटका सकते हैं थोड़ी सी तालिया मतलब सकते हैं लेकिन core solution आप कभी भी ने दिलवा सकते हैं लेकिन क्या होता है ये पब्लिक भी आज की रेट में सोशल मीडिया के दौर में इतने ज़्यादा information से घिरी हुई है कि उसको भी जो चीज फीड करा दी जाती है वो उसी चीज को मान लेते हैं ऐसे में कई बार ये समझ में नहीं आता है कि कौन सी information सही है और कौन सी गलत है और तभी कई सारी चीजों को गलत तरीके से interpret भी कर लिया जाता है लेकिन यहां पर समझना यह होगा कि जो नेता है वो हमेशा सिर्फ अपन